Welcome friend, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल TRENDWALATECH के एक नए वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को स्टेप बाय स्टेप हिंदी में बताऊंगा कैसे आप सभी लोग Paytm Money के अंदर अपना एक नया डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Paytm Money में अकाउंट ओपन करने का फ़ायदा ये है कि यहाँ पे डिलीवरी के अंदर आप लोगों से कोई चार्ज नहीं लगता और अगर आप इंट्राडे एफ एन ओ के अंदर ट्रेड करते हैं तो ten rupees पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर चार्ज लगता है, जो कि अदर एप्लीकेशन में बीस रुपये है। तो यहाँ पे चार्ज भी कम लगते हैं और पेटीएम जैसे बड़े ब्रांड का भरोसा भी है, तो आपको यहाँ पे डीमेट अकाउंट ज़रूर खोलना चाहिए। अगर आपको डीमेट अकाउंट खोलना है तो पूरी प्रोसेस को ज़रूर देखिएगा ताकि आपको डीमेट अकाउंट ओपन करते टाइम कोई प्रॉब्लम ना हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Let's get started. तो फ्रेंड, Paytm Money के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करने के लिए ये वीडियो कंप्लीट वॉच करिएगा। इसके बाद ही नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आपको Paytm Money का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। ओपन करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आपके पास पेटीएम का अकाउंट पहले से है तो आप लोग कंटिन्यू विद पेटीएम लॉगिन पे क्लिक करेंगे और अपने पेटीएम अकाउंट से लॉगिन करके आगे का स्टेप करेंगे। और आप लोग चाहें तो दूसरे अकाउंट में भी यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। नीचे साइन अप का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से अपना पेटीएम का डिटेल डालने के बाद आप लोग लॉगिन कर लीजिएगा। अब देखिए, पेटीएम का जो अकाउंट है वो दो टाइप से खुलता है। पहले मैं जब बताने जा रहा हूँ वो है उनके लिए जिन्होंने पेटीएम के अंदर अकाउंट भी बनाया है और आधार कार्ड वगैरह से अपना केवाईसी भी कंप्लीट करके रखा है, तो पहले उनके लिए। तो यहाँ पे मैं अपने पेटीएम से लॉगिन जैसे ही कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है आप लोगों को। स्टॉक वाले ऑप्शन पे आपको एक्सप्लोर का ऑप्शन दिखाई देता है, एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे जैसे ही, उसके बाद आपको एक पासकोड यहाँ पे सेट करना होता है। ये हमेशा के लिए होता है फिक्स, तो इसको आप लोग चार अंकों का, जैसे अपने एटीएम के अंदर आप लोग पिन बनाते हैं, यहाँ पे भी बना के प्रोसीड क्लिक पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आप लोगों को हेलो इन्वेस्टर का ऑप्शन दिखाई देता है, जहाँ पे स्टार्ट नाउ का बटन भी आपको दिखाई देता है, तो उसके ऊपर क्लिक करना है आप लोगों को। अब यहाँ से आपकी जर्नी स्टार्ट होती है, यहाँ पे चार्जेस वगैरह दिखाई देते हैं। अभी तो पेटीएम के अंदर अकाउंट खोलना बिल्कुल फ्री है, तीन महीने के बाद तीन सौ रुपये मेंटेनेंस चार्ज लगते हैं। तो अगर आप ट्रेड करते हैं तो वो कोई बात नहीं है, उतना आप लोग मैनेज कर लोगे। और पेटीएम पे आप लोग जानते ही हैं कि आपका इंट्राडे के अंदर और यहाँ पे एफ एन ओ के अंदर बस दस रुपये का चार्ज लगता है, बाकी एप्लीकेशन पे बीस बीस रुपये का चार्ज भी लगता है। तो ये काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है आप सभी के इन्वेस्टमेंट के लिए। तो यहाँ पे ओपन my account पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद सबसे पहले आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालने के बाद नीचे आपको यहाँ पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, नेक्स्ट पेज पे चले जाना है। अब देखिए, मैंने आपको पहले बताया कि सबसे पहला जो मैं आपको ये तरीका बता रहा हूँ ये केवाईसी वेरीफाइड यूज़र के लिए है, जिन्होंने पेटीएम के अंदर अकाउंट बनाया है और उन्होंने अपना केवाईसी कंप्लीट कर लिया है। तो बस उनको अपना पैन कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पे बैंक का डिटेल, कम्युनिकेशन डिटेल और सिग्नेचर यहाँ पे दे, दे देना होता है, जिसके बाद उनका जो अकाउंट है ये Paytm Money के अंदर ओपन हो जाता है। तो पहला केवाईसी वेरीफाइड यूज़र के लिए बता रहा हूँ। तो इसके बाद आप लोगों को अपना पर्सनल डिटेल देना होता है। पर्सनल डिटेल में आपको अपने फादर का नाम, आ, उनका अपने फादर का नॉमिनी का नाम, सॉरी नॉमिनी का नाम देना होता है। नॉमिनी में आप लोग चाहें फादर मदर जिनको भी चाहे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उनका नाम, उनका एज अच्छे से देना है आप लोगों को। इसके बाद आप लोगों को डिक्लेरेशन के अंदर आपका नेटवर्थ बताना होता है। आप लोग चाहें तो सालाना इनकम बता सकते हैं अपनी, या फिर अपने नेटवर्थ को बता सकते हैं यहाँ पे, और उसको मेंशन यहाँ पे कर दीजिएगा। इसके बाद बाकी के तीन जो टिक हैं उसको टिक ही रहने दीजिएगा, ब्लू टिक में ही रहने दीजिएगा। और यहाँ पे आप लोग टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके सबमिट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे बैंक डिटेल ऐड करना होता है हमें। अगर आपने पेटीएम के अंदर बैंक अकाउंट बना के रखा है पेटीएम बैंक के अंदर, तो कोई भी झंझट आपके लिए नहीं होने वाला है, पासबुक वगैरह नहीं लगेगा, सीधे उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। और अगर आपके पास पेटीएम का अकाउंट नहीं है तो आप लोग मैनुअली यहाँ पे जो भी बैंक आपके पास है उसको यहाँ पे ऐड करिएगा, आईएफएससी कोड डालिएगा, बैंक का नाम आ जाएगा, पता आ जाएगा, बैंक अकाउंट नंबर डाल दीजिएगा, सेविंग है कि करंट है सेलेक्ट करके प्रॉफिट पे क्लिक करिएगा। एक रुपया वो लोग भेजेंगे कंफर्मेशन करने के लिए। इतना सब कुछ करने के बाद आपका जो K Y C verification for stock market application, तो यहाँ पे वो स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों को सेगमेंट सेलेक्ट करना होता है, किस किस सेगमेंट में आप लोग यहाँ पे paytm money के अंदर ट्रेड करने वाले हो, इन्वेस्ट करने वाले हो। तो N S C, B S C दोनों सेलेक्ट कर लीजिएगा, कैश सेलेक्ट कर लीजिएगा, F N O, currency, commodity सब सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करिएगा, कोई चार्ज इसके लिए नहीं लगता है। और अब तो सब कुछ चालू हो गया है, तो आप लोग इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा, सब कुछ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। एंड इसके बाद आप लोगों को आपका एक फॉर्म दिखाई देगा नो your client का करके, इसको आप लोग स्क्रॉल करके पूरा फॉर्म चेक कर सकते हो, अपने से पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद ब्लू टिक करिएगा, सबमिट पे क्लिक करिएगा। और यहाँ पे जो है आप लोगों को कुछ एडिशनल डिटेल डालना होता है, तो आप लोगों को यहाँ पे बताना होता है कितने साल से आप लोग स्टॉक मार्केट के अंदर हो। जो भी आपका डिटेल है उसको कलेक्ट करेक्टली भरने के बाद यहाँ पे टिक करके सेव कर दीजिएगा। इसके बाद आपका जो काम है यहाँ पे ख़त्म हो चुका है इस चीज़ के लिए। अब आपको लास्ट स्टेप में आना है, सबसे लास्ट स्टेप में, क्योंकि मैंने आपको बताया कि कई सारे स्टेप लगते हैं के वाई सी वेरीफाइड यूज़र के लिए भी। तो इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे ई साइन वाले पेज पे आ जाना है और ई साइन वाले पेज पे आने के बाद आधार, आधार कार्ड नंबर डालिएगा, टिक करिएगा, रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करिएगा, एक ओटीपी आएगा आपके उस नंबर पे जहाँ पे आप लोगों ने जो है अपना मोबाइल नंबर ऐड कराया है आधार कार्ड के साथ, उस पर ओटीपी आएगा। जैसे ही आप लोग उसको डालेंगे आपका काम यहाँ पे ख़त्म। ट्वेंटी फोर आवर्स तक वेट करिए, हो सकता है दो चार घंटे में अकाउंट खुल जाए। उसके बाद आप लोग अपना फंड वगैरह ऐड करके यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारी जो है यहाँ पे उनके लिए ये अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस है जो पेटीएम के अंदर के वाई सी वेरीफाइड है। अब बात करेंगे non K Y C verified user की। तो जो non K Y C verified user हैं वो दो तरीके से अपना अकाउंट बना सकते हैं, एक डिजी लॉकर फ्लो से, एक रेगुलर फ्लो से। डिजी लॉकर का मतलब वही है कि अगर आपने पहले से कभी डिजी लॉकर के अंदर अपना डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट किया है तो आपको आसानी से अकाउंट खोल के मिल जाएगा। नहीं किया है तो रेगुलर फ्लो में भी आपको अकाउंट खोलना मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले डिजी लॉकर के अंदर बताते हैं। एक प्रोसेस तो हमारा कंप्लीट हो चुका है, वो यूज़र यहाँ पे वीडियो देखना बंद कर दें जिन्होंने पेटीएम के अंदर पहले से केवाईसी करके रखी है। नहीं किया है तो आगे देखते रहिए। पहले डिजी लॉकर के ऊपर बात करेंगे। तो डिजी लॉकर पर मैंने आपको बताया, अगर आपने पहले से डिजी लॉकर के अंदर अकाउंट बनाया है और डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं तो अपलोड नहीं करना पड़ेगा, सीधे आपका पैन का यहाँ पे पैन कार्ड डिटेल डालना है और आधार कार्ड नंबर डालने के बाद सबमिट करना है, अकाउंट खुल जाएगा। नहीं किया है तो रेगुलर फ्लो में करेंगे हम। पहले डिजी डिजी लॉकर के बारे में बात कर लेते हैं। तो पैन कार्ड नंबर जैसे ही डालेंगे आप लोगों को प्रोसीड विद डिजी लॉकर का ऑप्शन खुल के आ जाएगा, अगर आप के वाई सी वेरीफाइड नहीं है तो। इसके बाद आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डालना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ओटीपी आएगा उसको कंफर्म कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ डिजी लॉकर जो है आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, अलाउ कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चेक करेगा वो डिजी लॉकर आपके सारे डिटेल को पहले से जो आपने डाला हुआ है। इसके बाद आपका जो पूरा फ़ोटो है, नाम है, ये सब आ जाएगा, आप लोग चेक कर लीजिएगा उसको, जो भी आपने पहले से डाला हुआ है वही चीज़ यहाँ पे आएगा। उसके बाद आप लोग जो है यहाँ पे अपना मदर का नाम भी डाल सकते हैं और फादर का नाम भी डाल सकते हैं, सिंगल है या फिर मैरिड हैं, प्रोफेशनल है कि नहीं, ये सारी चीज़ें सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेव कर दीजिएगा। इसके बाद आपका जो काम है यहाँ पे लगभग लगभग ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आप लोग चाहें तो फंड वगैरह ऐड कर सकते हैं और आप लोगों को यहाँ पे जो है अपना एक सिग्नेचर भी अपलोड करना होता है। सिग्नेचर आपको अपलोड इसलिए करना होता है क्योंकि डिजी लॉकर के साथ आपने अभी तक जो अकाउंट बनाया था उसके अंदर आपको शायद यहाँ पे आपको आपका सिग्नेचर भी अपलोड करना पड़ जाए। तो सिग्नेचर आप लोग एक वाइट पेपर के ऊपर करिएगा, बिल्कुल सादा पन्ना हो और अच्छे से आपका सिग्नेचर दिखाई देता हो। और अपना फ़ोटो भी अपलोड करिएगा, पैन कार्ड भी अपलोड कर दीजिएगा। इसके बाद प्रॉफिट पे क्लिक करेंगे तो आपका काम यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। डिक्लेरेशन में अपने नॉमिनी को सेलेक्ट कर लीजिएगा, फादर जो भी मदर जिसको भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं। इसके बाद अपना नेट इनकम और ये जो तीनों टिक है उनको ऐसे ही रहने दीजिएगा। ब्लू टिक पे टिक करिएगा, सबमिट कर दीजिएगा, ये आपका प्रोसेस जो है ख़त्म हो जाएगा। बैंक अकाउंट ऐड कर लीजिएगा, यहाँ पे पेटीएम का अकाउंट चाहे तो कर सकते हैं, दूसरा कोई अकाउंट भी ऐड कर सकते हैं, एक रुपया अकाउंट में आएगा कंफर्मेशन के लिए। फिर से सेगमेंट सेलेक्ट करना है तो सेगमेंट सारे ही सेलेक्ट करके कंफर्म कर दीजिएगा। इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो आपको मिल जाएगा, इसको भी आप लोग पढ़ सकते हैं अच्छे से ऊपर नीचे सरका के। एंड यहाँ पे ब्लू टिक करने के बाद सबमिट कर दीजिएगा। इसके बाद एडिशनल डिटेल डालना होता है, इसमें वही पूछेगा आपसे कि कितने दिनों तक आपने स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट किया है पैसा। तो जो भी आप, आपका एक्सपीरियंस है उसके यहाँ पे बिहाफ पे आप लोग यहाँ पे इसको डाल दीजिएगा, टिक करिएगा, सेव कर दीजिएगा, सारा काम खत्म। अब सिर्फ आपको यहाँ पे ई साइन करना होता है, अपने आधार कार्ड नंबर को डालिएगा, इसके बाद टिक करिएगा, रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करिएगा, ओटीपी आएगा, काम खत्म, 24 घंटे वेट करिएगा। ये डिजी लॉकर वालों के लिए था जिन्होंने डिजी लॉकर पहले से यूज़ करके रखा था उनके लिए। अब रेगुलर केवाईसी, रेगुलर केवाईसी का मतलब बिल्कुल शुरू से स्टेप बाय स्टेप अकाउंट खोलना है। तो जिन्होंने पेटीएम के अंदर अकाउंट नहीं बनाया है, केवाईसी नहीं किया है, जिन्होंने डिजी लॉकर भी नहीं चला है, अब उनके लिए तो ये लोग देखते रहे बहुत ध्यान से, रेगुलर केवाईसी है। तो सबसे पहले पैन कार्ड नंबर डालेंगे आप लोग, पैन कार्ड की एक फ़ोटो अपलोड करेंगे, टिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज पे जाएंगे, यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल अपना डालना होता है, डाल दीजिएगा। फ़ोटो अपलोड करना है और इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे साइन ऑन स्क्रीन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज पे चले जाना है यहाँ पे। इसके बाद आप लोगों को अपना जो है यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी आपका एड्रेस प्रूफ आप लोग डालना चाहिए, आधार कार्ड वगैरह, उसको डाल के उसका एक फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा एज ए प्रूफ। इसके बाद आप लोगों को अपना कुछ डिटेल डालना होता है पर्सनल, उसको डाल दीजिएगा। डिक्लेरेशन में आपको अपना नॉमिनी वगैरह डालना होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। डिक्लेरेशन के अंदर आप लोगों को अपना नेटवर्थ इनकम भी बताना होता है और यहाँ पे उसको मेंशन भी करना होता है। ये तीनों टिक आपको हमेशा ही करके रखना है। यहाँ पे ब्लू टिक पे टिक करके ही आपको टर्म एंड कंडीशन को यहाँ पे एक्सेप्ट करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपको अपना बैंक डिटेल डालना होता है। बैंक आपका जो भी अकाउंट है डाल दीजिएगा एंड आपको चाहे तो पेटीएम का अकाउंट भी यूज़ कर सकते हैं। एक रुपया कन्फर्मेशन के लिए आता है। K Y C verification for stock market, अब अगला प्रोसेस हमारा यही है। तो कंप्लीट नाउ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग सेगमेंट सेलेक्ट कर लीजिएगा, किस किस सेगमेंट के अंदर आप लोगों को ट्रेड करना है, तो सारा ही सेलेक्ट करके कंफर्म कर दीजिएगा। इसके बाद आपका फॉर्म आएगा, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा चाहे तो। फिर ब्लू टिक पे टिक करने के बाद सबमिट पे क्लिक करिएगा। इसके बाद एडिशनल डिटेल में आपसे वही पूछेगा कितना दिनों तक आपने ट्रेड वगैरह किया है, डाल दीजिएगा। अकाउंट ओपनिंग फॉर्म आपने पढ़ ही लिया है तो नेक्स्ट पेज पे जाएंगे। फिर से आधार कार्ड का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा आप सभी के लिए, तीसरे वाले कैटेगरी वाले लोगों के लिए। आधार कार्ड नंबर डालिएगा, टिक करिएगा, रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करिएगा, ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन सक्सेस हो जाएगा और आपका सारा काम खत्म।
कोई भी प्रॉब्लम है किसी को तो कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो कैसा लगा आप लोग लाइक करके कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसी ही वीडियो आती रहेंगी। Thank you so much, धन्यवाद।